हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एग्जाइल हाउस चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। इसमें ये पूछ रहा है कि the house in which speaker live in, जो स्पीकर है, स्पीकर मीन्स जो पोएट है, कवि है, वो कहाँ पर रहता था। तो इसका आंसर है his temporary home in another country, यानी उसका टेम्परेरी घर था दूसरे देश में, वहाँ पर कवि रहता था। बी दिया है the central idea of stanza two is that, यानी जो मेन आइडिया है स्टेंजा टू में पोएम में, ठीक है, उसका कहने का मतलब क्या है, यानी उसमें क्या डिफाइन करने की कोशिश कर रहा है। तो इसका आंसर है they had plenty of food to eat, मतलब दूसरे स्टेंजा में बता रहा है कि उनके पास जो पहले वाला घर था वहाँ पर ढेर सारे सब्जियाँ उगाई गई थी और उनके पास ढेर सारे सब्जियाँ थी खाने के लिए। सी है the speaker discovered that their house seem to have grown roots which means that, यानी जो स्पीकर है, पोएट है, उन्होंने पता लगाया कि जहाँ पर पहले वो रहते थे जिस घर में, वहाँ पर ढेर सारे क्या हो गए हैं, रूट्स ग्रो हो गए हैं, लाइक वहाँ पर प्लांट्स वगैरह ग्रो हो गए हैं। तो इसका आंसर है the house was overgrown with plants and vines, ठीक है, यानी जो पुराने घर हैं वहाँ पर कोई ना रहने की वजह से क्या हो गया, ढेर सारे प्लांट्स हो गए हैं, ढेर सारे घास फूस वहाँ पर हो गए थे। डी है स्टेंजा फोर, यानी चौथे स्टेंजा में of the poem is express regret over the fact that, यानी किस फैक्ट के बारे में बात कर रहा है पोएट। तो इसका आंसर है the future generation of the poet may not see their homeland, यानी इसमें बता रहा है कि, कि वो लोग फ्यूचर में अपने रियल वाले घर को नहीं देख पाएंगे, क्योंकि उस घर को छोड़कर उनको दूसरे देश में जाना पड़ा है और वो दूसरे देश में जाकर दूसरे घरों में रह रहे हैं अभी, ठीक है। दूसरे यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा है, यहाँ पर बता रहा है कि what our tiled roof dripped, यानी जो उनका छत है बेसिकली पानी टपकती सी टपकती थी वहाँ से, and the four walls threaten to fall apart, और उनके जो वॉल थी, दीवार थी, वो गिरने ही वाली थी। But we were to go home, लेकिन इसके बावजूद भी जो उनके, जो स्पीकर है, मीन्स जो पोएट है, वो अपने घर वापस लौटना चाहते हैं। तो ऐसा क्या है वहाँ पर? तो पहला क्वेश्चन इसमें पूछ रहा है कि what do the dripping roof and the crumbling walls indicate, यानी पानी टपकते हुए छत और क्रम्बलिंग वॉल्स, क्रम्बलिंग का मतलब होता है कमज़ोर उनकी दीवारें, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या इंडिकेट कर रही है, क्या बता रही है। तो इसका आंसर है the dripping roof and crumbling walls indicate the dilapidated state of the poet's current home, ठीक है। डायलापिडेट में तो होता है इसका हिंदी कि टूटा फूटा, यानी जो ड्रिपिंग रूफ और क्रम्बलिंग वॉल क्या इंडिकेट कर रहा है, टूटे फूटे उनके घर का स्टेट, मतलब उनके जो घर की हालत थी बेसिकली काफ़ी टूटा फूटा था, यही चीज़ें इंडिकेट कर रही हैं पोएट के घर के।
बी बता रहा है इसमें, पूछ रहा है कि why did the conditions of the house not matter to this speaker, यानी जो उनके घर की हालत थी स्पीकर की, ठीक है, काफ़ी बुरा थी, टूट फूट गया था, उनके छत से जो पानी टपकता था, उनकी जो वॉल थी वो छत की वो काफ़ी कमज़ोर थी, टूट कर गिर रहे थे। इसके बावजूद भी वो लोग अपने रियल घर लौटने के लिए क्या थे, राजी थे। ऐसा क्यों? तो इसका आंसर है the condition of the house did not matter to the speaker because he was looking forward to going back to his homeland soon. Because ये इसलिए कह रहे थे क्योंकि उनको अपने रियल घर लौटना था, ठीक है, वो किसी दूसरे जगह में या उनका वो कहीं दूसरी जगह नहीं रहना चाहते हैं, जहाँ पर उनका जन्म हुआ था, जहाँ उनका होमलैंड है, ठीक है, वहाँ पे रहना चाहते हैं। भले ही उनका जो छत है पानी टपक रहा है या उनकी जो वॉल है या दीवार है कमज़ोर हो गई है, इसके बावजूद भी वो अपने रियल घर जाने के लिए लोग तैयार थे। सी पूछ रहा है इसमें what does the last line mean, यानी लास्ट लाइन का मतलब क्या है। Is there some kind of despondency in it, क्या इसमें कुछ तरह की निराशा है? डिस्पोंडेंसी मीन्स होता है निराशा, ठीक है। तो इसका आंसर है the last line means that the time of a moving away from his home country, यानी लास्ट लाइन बता रहा है कि जो उनके टाइम के बीत समय क्या हुआ, जिस तरह टाइम बीत रहे थे उनको अपने घर को छोड़कर जाना पड़ा कहीं दूसरे कंट्री में सेटल होने के लिए। The poet felt that they would be able to return back her here soon. जो पोएट है, कवि है, वो अपने दिमाग में सोच रहे हैं कि शायद हम फिर से अपने घर लौट जाएंगे। Yes, there is a note of despondency in the way the line is uttered, यानी इस लाइन में एक तरह से निराशावादी मतलब जताया गया है, निराशापूर्ण इसमें कुछ बातें कही गई हैं। थ्री इसमें है then pumpkins roll down the cowshed thatch calves trotted out of the manger, यानी इस दो लाइन का, ये जो दो लाइन है बेसिकली ये पोएम से लिया गया है। पहले वाला लाइन का मतलब है कि जो पंपकिन था, ठीक है, एक सब्जी होती है पंपकिन, जो उनके काउ सेट जहाँ पर काउ रहते हैं उसके ऊपर लगाया गया था, ग्रो किया गया था, ठीक है, वहाँ से जो पंपकिन थे वो क्या हो रहे थे, टूट कर नीचे गिरे थे। लाइक इसका कहने का मतलब कि वहाँ पर ढेर सारे सब्जियाँ उन्होंने लगाया था। दूसरा है काव्स ट्रोटेड, यानी जो उस गाय के जो बछड़े होते हैं उसको बोलते हैं काव्स, ठीक है, वो क्या होते थे, वहाँ से छूटकर बाहर घूमते थे क्योंकि वहाँ पर उनकी ढेर सारी ज़मीन थी जहाँ पर पहले रहते थे। तो इसमें पहला क्वेश्चन बना, ये बना रहा है कि what do the pumpkins rolling down the cow shed thatch and cows trotting out the manger indicate, यानी जो पंपकिन्स है, ठीक है, जो सब्जियां हैं टूट कर नीचे गिर रही हैं और जो बछड़े वगैरह थे गाय की वह दौड़ कर बाहर आ रहे हैं, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, क्या दिखाना चाह रहा है? तो इसका आंसर है the imaginary of a pumpkins rolling down the cow shed thatch and calves trotting out of the mangers, ठीक है, यानी एक तरह से इमेजिनरी, अ, सोच रहे थे, ठीक है, so that the poet enjoy a situation of a Abundance in life, यानी ये जो चीज़ें हैं, ठीक है, जो पोएट कहना चाह रहा है कि जो पंपकिन्स थे उनकी सब्जियाँ थी टूट कर नीचे गिर रही थी और जो बछड़े थे गाय के वो इधर उधर घूम रहे थे, ठीक है। तो इनके कहने का मतलब है कि वो लोग क्या कर रहे थे, इमेजिनरी मतलब अपने दिमाग में सोच रहे थे कि इस तरह से हमारे घर पहले होता था, वो मतलब जिस तरह वो खुशीपूर्वक पहले रहते थे उसी के बारे में वो सोच कर क्या करते हैं, दुख को व्यक्त करते हैं। He was surrounded by food that he grew to eat. और वो अपने घर पे क्या किया था, पहले पहले जहाँ पे रहते थे ढेर सारी सब्जियाँ लगाई थी उन्होंने और वहाँ पर ढेर सारी सब्जियाँ भी ग्रो हुई थी खाने के लिए। And his original house had spaces for animal too. और जहाँ पे ओरिजिनल घर था, पहला घर था, उनके पास ढेर सारे स्पेसेस थे, ठीक है, जहाँ पर लोग सब्जियाँ उगाए थे, आ, गाय एनिमल्स वगैरह रखे हुए थे, ठीक है, और ढेर सारे ट्रीज थे, वेजिटेबल्स थे, ठीक है। बी यहाँ पूछ रहा है कि did they settle down in their new home, how can you tell, यानी आप कैसे बता सकते हैं कि जब एक स्थान से उनको दूसरे स्थान जाना पड़ा तो क्या वहाँ पे वे लोग खुश थे या वहाँ पे अच्छे तरीके से सेटल हो गए थे? तो इसका आंसर है नो, नहीं। They were not able to settle down in their new home, वो अपने नए घर में सेटल नहीं हो पा रहे थे। Because the poet kept looking forward to go back home again, क्योंकि जो पोएट है कभी वो सोच रहा है कि मैं कहाँ जाऊँ, मैं घर किसी न किसी तरह से वापस जाना चाहता था, पोएट जो इसमें बताना चाह रहा है, ठीक है। And he was not able to rest in peace in the new home, और वो उसके नए वाले घर में उसको शांति नहीं मिल रही है। वो क्या कर रहा है, हर बार बातें कर रहा है कि मैं घर वापस जाना चाहता हूँ, ठीक है। चौथा पूछ रहा कि ग्रास ऑन द रूफ, ठीक है, beans sprouted and climb the vines. ये जो स्टेंजा है बेसिकली पोएम से लिया गया है। पहला है कि ग्रास ऑन द रूफ, यानी जो छत पे थी, छत है जो उनका घास से भर गई, भर गई है अब, ठीक है, उस पर ढेर सारे घास लग गए हैं। Beans sprouted and climb the vines, जो बीन्स होती हैं, ठीक है, सेम वगैरह होती हैं, सब्जियां होती हैं, उनके छत पर या उनके घर के चारों तरफ क्या हो गई हैं, फैल गई हैं, और जो बीन की लताएं होती हैं वो भी फैल गई हैं। क्वेश्चन ये पूछ रहा है what happened to the roof, यानी उनके रूफ यानी छत को क्या हो गया था। Answer the roof got covered with the grass over the time, यानी समय बीतते हुए वहाँ पर ना रहने की वजह से, किसी को ना रहने की वजह से ढेर सारे घास उग गए थे, जिससे उनकी जो पूरी छत थी या घर था पूरी तरह से कवर हो गया था। बी पूछ रहा है इसमें what is the speaker worried about, यानी जो पोएट हैं, ठीक है, वो किस चीज़ के बारे में चिंतित हैं। आंसर है the vines of the beans climbed all over the house, यानी वो सोच रहे हैं जो सेम की जो लताएं हैं वो हमारे घर पूरी तरह से फैल गई होगी और जो हमारा घर है वो एक तरह से जंगल की तरह प्रतीत हो रहा होगा। सी है how can he not tell his childrens where they come from, यानी वे अपने बच्चे को नहीं बता सकते थे कि वे एक्चुअल में आए कहाँ से हैं।
आंसर है these events indicate the state of disarray that the house fell in once the poet was unable to stay in its any more. ठीक है, इसमें कहने का मतलब है कि वो जो पोएट हैं वो अपने बच्चों को नहीं बता पाएंगे कि वो लोग एक्चुअली में पहले रहते कहाँ थे, अब उन्हें रहना कहाँ पड़ रहा था, क्योंकि जहाँ पर उनकी जन्म हुई रहती है और जहाँ पर पहले रहते थे, रहते थे जिस घर में, वहाँ पर काफ़ी अच्छी उनकी, अ, जो गुजारा होती थी, उनके टाइम अच्छे से बीतते थे, वहाँ पर ढेर सारी सब्जियाँ थी, स्पेसेस थे, एनिमल्स थी, ढेर सारी खुशियाँ थी। लेकिन यहाँ पर दूसरे घर में सेटल होने के बाद या दूसरे देश, देश में सेटल होने के बाद उनके पास से सारी खुशियाँ वगैरह छीन गई थी। तो इसलिए वो अपने बच्चों को रियल में नहीं बता सकते थे कि हम लोग पहले रहते कहाँ से, मतलब रहते कहाँ हैं और कहाँ से आए हैं। पांचवा है the fences have grown into the jungle, now how can I tell my childrens where we come from. ये क्या है, पोएम से लिया गया है स्टेंजा। पहला क्वेश्चन इसमें पूछ रहा है कि what has happened with the passage of time, यानी समय जिस तरह बीतते गए उस समय के अकॉर्डिंग क्या होता गया उनके साथ। तो इसका आंसर है with the passage of time, यानी समय बीतते समय, ठीक है, जिस तरह समय बीतते गए, the fences of willow trees, ठीक है, willow trees had overgrown to the form a jungle, यानी जिस तरह से टाइम बीतते गए उनके घर पर ढेर सारे घास वगैरह उग गए, जिनसे उनकी जो घर थी पूरी तरह से घास वगैरह से ढक गई थी। जिस तरह ऐसा लग रहा था कि वहाँ पर किस किसी न किसी का मतलब किस तरह का जंगल है, ठीक है। The house was overgrown with all kinds of plants, और उनके घर पर ढेर, ढेर सारे तरह के प्लांट्स उग गए थे। अब बी है यहाँ पर what is the speaker worried about, यानी जो स्पीकर है वह किस चीज़ के बारे में चिंतित है। आंसर है the poet is worried about how he will be able to show his childrens where he came from, यानी जो पोएट है कभी वो चिंतित है कि मैं क-, किस तरह अपने बेटों को बताऊंगा कि मैं आया कहाँ से हूँ। The house is so overgrown with the plants that he has, that he is sad his once favourite place will be completely inaccessible now, यानी वो बताने में हिचकिचा रहा था, जो उसके घर थे वो वहाँ पर ढेर सारे प्लांट्स उग गए थे और वो काफ़ी दुखी था, और कभी ना कभी वो जो पहला उसका घर था उसके लिए वो फेवरेट जगह था रहने के लिए, लेकिन अब वहाँ पर वो बिल्कुल भी नहीं जा सकता था। सी है how can he not tell his childrens where they came from, वो किस तरह से अपने बच्चों को नहीं बता सकते थे कि वे एक्चुअली में कहाँ से आए हैं। So he can not tell his childrens where he came from because he can no longer show them to the place, यानी वो अपने बच्चों को नहीं बता सकते थे कि एक्चुअली में पहले कहाँ रहते थे, क्योंकि वो लोग ढेर सारा समय बीत गया था, ठीक है, जहाँ से वो लोग आए हुए थे और दूसरी जगह सेटल हो गए थे। He can perhaps only speak about it from a memory, ठीक है, वो लोग दोबारा वहाँ पर लौट नहीं सकते थे और सिर्फ उसको याद करके वो अपने बच्चों को बता सकते थे। बट लेकिन there is no way to see the place any more, लेकिन उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था कि कभी भी वो पहले घर अपने जहाँ पहले रहते थे वहाँ पर लौट कर जाएं और उस घर की स्थिति देखें।
बी दिया है थिंक एंड आंसर क्वेश्चन 6 है, what is the mood of the poem, is there a feeling despair, which line show this. ठीक है, यानी मेन मूड क्या है इस, अ, पोएम का, इसमें क्या फीलिंग दिखा रहा है, इसमें निराशा की फीलिंग दिखा रही है। ओके, आंसर है the mood of the poem is one of the despair, sadness and nostalgia. यानी इस लाइन में बेसिकली बता रहा है, काफ़ी दुख के बारे में बता रहा है, ठीक है, सैडनेस के बारे में बता रहा है और नोस्टाल्जिया के बारे में बता, बता रहा है, मतलब घटनाओं के बारे में बता रहा है। The poet harks back to a time he can no longer be a part of, ठीक है, यानी जो पोएट है, कवि है, वो बेसिकली अब अपने घर वापस बिल्कुल भी नहीं जा सकता था। He long for his house which has no longer accessible, यानी जहाँ पे वो पहले रहते थे वो कभी भी वापस नहीं जा सकते थे अपने घर। Yes there is a note of despair in the poem, और यहाँ पर ढेर सारा सैडनेस की फीलिंग है, ठीक है, specially in the line but we are to go home soon stanza first. लेकिन यहाँ पर बता रहे हैं कि वो लोग जरूर अपने घर दोबारा जाएंगे क्योंकि वो सिर्फ अपनी इच्छाओं को जाहिर कर रहे हैं, एक्चुअली में वो नहीं हो पा रहा था। Now how can I tell my childrens where we come from, the despair come out of very accurately, ठीक है, यानी इस स्टेंजा से, यानी मतलब ये स्टेंजा से प्रतीत हो रहा है कि मैं अपने बच्चों को किस तरह बताऊंगा कि मैं पहले कहाँ पर रहता था। तो इस, इस स्टेंजा में बेसिकली बता रहा है कि यानी इसमें क्या हो रही है, काफ़ी, अ, सैडनेस भावनाओं की, भावनाएं प्रकट हो रही है, प्रकट हो रही है, ठीक है। क्वेश्चन 7 है, why do you think the speaker has to live away from his home, look at the title. यानी आपके हिसाब से जो स्पीकर है, कवि है, उसको अपने घर से दूर क्यों रहना पड़ेगा। इसका आंसर है the speaker probably has to live away from his home because he has been exiled from his country. यानी जो पोएट है, कवि है, वो अपने घर से इसलिए उनको दूर रहना पड़ेगा क्योंकि वो पहले जहाँ जिस देश में रहते थे उनको उस देश से निकाल दिया गया था। The title of the poet poem is exile house, यानी जो टाइटल है इस पोएम का बेसिकली क्या नाम है, एक्साइल हाउस है। एक्साइल मीन्स होता है कि एक मतलब देश से निकाल देना, ठीक है, देश से और घर से निकाल देना। So also state this very clearly, यानी ये हमें क्लियरली बताता है he has probably been driven away due to the some political conflict, यानी कुछ पॉलिटिकल के चलते, ठीक है, कुछ राजनीतिक दलों के चलते या कुछ राजनीतिक प्रतिक्रि-, प्रतिक्रियाओं के चलते उनको देश छोड़कर एक देश से दूसरे जगह, देश जाना पड़ा। So has with another making it's unsafe for him to live his own house, यानी अपने खुद के घर में एक तरह से, अ, सेफ नहीं था उनके लिए रहना, ठीक है। तो इसलिए जो पोएट है उनको, अ, बेसिकली उनके देश से निकाल दिया गया था, इसलिए वो मजबूरी में एक जगह से दूसरे जगह सेटल हो, होकर रहना पड़ रहा है, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.